हेलो गाइस, pushpa ki rasoi में आप सबका स्वागत है। आज हम लाए हैं अपनी रेसिपी में gulab jamun की रेसिपी। तो ये देखिए मेरे gulab jamun कितने अच्छे से बन के तैयार हुए हैं, बहुत ही रसीले और बहुत ही सॉफ्ट। तो आपको यदि इस तरह से gulab jamun बनाने हैं तो इसकी रेसिपी आज मैं लेके आई हूँ। तो मेरे वीडियो को आप पूरा देखें और यदि चैनल में नए हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये देखिए मैंने ये सामान लिया हुआ है। तो ये मेरा khoya है एक किलो और इसमें मैंने सौ ग्राम मैदा ली हुई है। तो आप यदि इस तरह से रसगुल्ले बनाएंगे तो आपके रसगुल्ले कभी ख़राब नहीं होंगे। और ये देखिए मैंने, यदि आपने एक किलो khoya लिया हुआ है तो आपको डेढ़ किलो चीनी लेनी है और उसके लिए आप एक लीटर पानी भी। तो ये देखिए हम चाशनी बनने के लिए रख देंगे। तो ये हमारी चाशनी बन के तैयार हो चुकी है। अब हमें एक चीज़ को ध्यान रखना कि हमें चाशनी का एक तार नहीं बनाना है। यदि आपकी चाशनी टाइट होगी तो आपके रसगुल्ले भी टाइट बन के तैयार होंगे। तो ये देखिए अब सबसे पहले हम खोए को खोए को हम कद्दूकस कर लेंगे। इस तरह से रसगुल्ले यदि आप बनाते हैं तो आपके बहुत ही रसगुल्ले सॉफ्ट बन के तैयार होंगे और बहुत ही अच्छे खिले खिले बन के तैयार होते हैं। मार्केट का यदि khoya होता है तो बहुत थोड़ा टाइट होता है, यदि घर का khoya है तो भी आप इस तरह से यदि कद्दूकस करके बनाएंगे तो बहुत ही अच्छे बन के तैयार होंगे। यही देखिए मैंने ये सौ ग्राम मैदा जो ली थी, आज मैं बगैर सोडा बगैर इनो के बताऊंगी। इसमें मैं साल खाली मैदा और बस कुछ पानी डाल के बस आटा लगा के तैयार कर लूँगी। आपको कुछ नहीं करना है, ना ही बहुत ज़्यादा मसलना है, बस सीधे जैसे आप आटा गूँथते हैं उस तरह से। ये देखिए मैंने एक किलो khoya में मैंने करीबन एक cup पानी, बस इससे ज़्यादा आपको नहीं डालना है। इससे आपका नॉर्मल आटा जैसे होता है, बहुत ही ज़्यादा टाइट नहीं आटा लगाना है। यदि आप टाइट आटा लगाएंगे तो आपके रसगुल्ले भी टाइट बन के तैयार होंगे। तो ये देखिए और मैं जैसे नॉर्मल आटा लगाया जाता है उस तरह से लगा लेंगे। हमें बहुत ज़्यादा आटे को टाइट नहीं करना, ना ही बहुत ज़्यादा गूँथना है। कई लोग क्या करते हैं, बहुत ही khoya को मसल मसल के लगा देते हैं और फिर बाद में उनके रसगुल्ले फैल जाते हैं। तो इस तरह से आपको कुछ नहीं करना है, जैसे आप नॉर्मल आटा लगाते हैं उस तरह से नॉर्मल आटा लगा लें। और ये देखिए अब हमारा ये आटा लग के एकदम तैयार हो चुका है। मैंने जैसा भी पहले भी बताया कि मैंने कोई सोडा और बेकिंग पाउडर कुछ भी नहीं डाला हुआ है। तो ये देखिए अब हम इस तरह से इनकी लोइयाँ बना लेंगे, आपको जिस साइज़ की बनाना हो। अब मैं क्योंकि gulab jamun बना रही हूँ तो इसमें थोड़ा सा फ्रूट कलर डा-, डालूँगी मैं, तो थोड़ा सा आप रेड कलर ले लेंगे। उस तरह से एक बूंद पानी डाल करके कलर में थोड़ी सी एक लोई निकाल करके मिला लेंगे। ये आपको यदि पसंद ना हो तो आप सादा रसगुल्ले भी बना सकते हैं, क्योंकि मुझे gulab jamun बनाने हैं तो gulab jamun में यदि रेड कलर डाल दिया जाए तो ये हमारे रसगुल्ले देखने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो इस तरह से मैं ये एक लोई का कलर बना के तैयार कर लूँगी और मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स भी ले लूँगी जो इसके बीच में लगाएंगे हम। तो इस तरह से आप आटा को लगा के तैयार कर लें।
और मैं बार बार रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप मेरे वीडियो को पूरा देखा करें, पूरा आप देखेंगे तभी आप परफेक्ट gulab jamun बना के तैयार कर लेंगे, क्योंकि कई लोगों को gulab jamun बनाने में बहुत ही दिक्कत आती है। वो कहते हैं हमारे रसगुल्ले फैल जाते हैं या फट जाते हैं या फिर बहुत टाइट रहते हैं। तो आप जिस तरह से मैंने मैनेजमेंट बताया है कि आपको एक किलो आटे में सिर्फ सौ ग्राम ही मैदा डालेंगे और आपको ना कोई सोडा और कुछ भी। यदि आपको लगता है कि हमारा khoya थोड़ा वैसे दिख रहा है, कई लोग क्या करते khoya में मिलावटी मिला देते हैं, तो आपको थोड़ा सा पहले बना के देख लें, इसके बाद ही आप बैटर को तैयार करें। तो इस तरह से चेक करके यदि आप बनाएंगे तो आपका khoya वेस्ट भी नहीं जाएगा और आपके gulab jamun भी बहुत अच्छे बन के तैयार होंगे। तो ये देखिए मैंने इसके अंदर थोड़ा सा घी लगाया या उंगली में, थोड़ा सा आप हाथों में घी लगा लेंगे तो इससे आपके रसगुल्ले बनाने में आसान भी होगी और आपके हाथ में khoya चिपकेगा भी नहीं और आपके रसगुल्ले बहुत ही अच्छे चिकने सॉफ्ट बन के तैयार होंगे। तो इस तरह से आपको राउंड राउंड करके गोल बना लेना है कि आपकी ये रसगुल्ले फटे नहीं। तो इस तरह से चिकने रसगुल्ले बना के हम सारे तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मेरा रसगुल्ला एक बन चुका है, मैं दूसरा बना के दिखाऊंगी। इस तरह से आपको बीच में ये रेड कलर रखना है और इसमें कुछ मैं ड्राई फ्रूट्स लिए हुए हैं, गरीबी ली हुई है, इसमें बीच में रख करके आपको चिरौंजी जो भी पसंद हो, मैंने कुछ पिस्ता बादाम और किशमिश काजू लिए हैं। तो इस तरह से हम अंदर इसको फोल्ड कर देंगे और ये गोल गोल हम रसगुल्ला का शेप दे देंगे। आपको यदि अंडा आकार का पसंद हो तो आप उस तरह से भी बना सकते हैं, क्योंकि रसगुल्ले तो ज़्यादातर हमने गोली देखे हुए हैं, तो मैं गोली बनाऊंगी और आपको जिस तरह से पसंद हो आप उस तरह से बना सकते हैं। तो ये देखिए आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ये किसी तरह से क्रैक्स नहीं होने चाहिए, नहीं तो आपके रसगुल्ला फट जाएंगे। तो ये देखिए कितने साफ रसगुल्ले हमारे बन के एकदम तैयार हो रहे हैं। तो आप भी इस तरह से बनाइए। और एक चीज़ का आपको और ध्यान रखना है कि यदि आपको लगे कि आपके रसगुल्ले फैल रहे हैं तो आप थोड़ा khoya को फ्रिज में रख दें। इससे क्या होगा कि आपका जो कभी कभी खोए में किसी ना किसी खोए में क्या होता है घी ज़्यादा होता है, तो इसके वजह से हमारे रसगुल्ले फैल जाते हैं। तो यदि आप फ्रिज में रख देंगे कुछ टाइम के लिए तो जो घी होगा वो जम जाएगा और आपकी ये जो परेशानी है वो दूर हो जाएगी। तो यही छोटी छोटी सी टिप्स हैं जो आप यदि याद रखें तो आपके रसगुल्ले और gulab jamun ये कभी ख़राब नहीं बनेंगे। क्योंकि मैं तो जब भी बनाती हूँ तो सब लोग तारीफ़ करते हैं कि मेरा बेटा तो कभी किसी के यहाँ खाता भी नहीं, वो जब भी खाता है तो मेरे हाथ की बने खाता है। तो आप भी इस तरह से बनाइए। और ये देखिए अब हम इन सबको कर लेंगे फ्राई। तो अब जैसे तो हमें आंच को एकदम स्लो ही रखना है। आपको देखिए देख भी रही होगी मेरे गैस जलते हुए पुल एकदम स्लो जल रही है। तो आपको आंच को एकदम स्लो रखना है, तभी आपके रसगुल्ले अच्छे से पकेंगे, नहीं तो क्या होगा ऊपर की आपकी परत जल जाएगी और नीचे आपके रसगुल्ले काले रहेंगे, क्योंकि हमने किसी प्रकार का सोडा भी नहीं डाला हुआ है। तो आपको बिल्कुल आंच को धीमे ही रखना है। और आप ये ना सोचें कि धीमे आंच रखें तो हमारे रसगुल्ले टाइट बनेंगे, नहीं बनेंगे, वो बहुत अच्छे परफेक्ट बन के तैयार होंगे। और मैं दूसरा टिप्स और बताऊंगी, यदि आपके रसगुल्ले लग रहे हैं कि ये फट रहे हैं तो आपको क्या करना है, देखिए इस तरह से इनको हिला देना। और एक चीज़ और, आपको जो रिफाइंड या तेल जिसमें भी फ्राई कर रहे हो वो हमारी कढ़ाई भरी होनी चाहिए, क्योंकि यदि कढ़ाई यदि हमारे तेल या घी कम होगा तो हमारे रसगुल्ले इतने अच्छे से बनेंगे नहीं और ये अच्छे से डूबेंगे नहीं। तो ये क्या होगा, एक साइड से अच्छे पकेंगे और ऊपर आपके कच्चे रहेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से ये रसगुल्ले हमारे सिक के एकदम तैयार हो गए हैं। तो आपको <laughs> इसी तरह से बनाना है। और ये देखिए मैं कुछ निकालती जा रही हूँ, कुछ इसी में मैं डालती जा रही मैं रसगुल्लाओं को कभी इकट्ठा नहीं बना के रखती हूँ, मैं तो बस फ्राई करते जाती हूँ, एक हाथों से बनाते जाती हूँ। तो इसी तरह से मेरे रसगुल्ले जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं। तो ये देखिए आप इस तरह से बनाइए। और एक चीज़ और मैं बताऊंगी, कभी-कभी क्या होता है कि खोयों में कुछ ना कुछ मिला रहता है, तो आपको क्या करना, जब भी आप रिफाइंड या घी में डालें तो आप एक चुटकी इसमें थोड़ी सी मैदा छोड़ दें। कब, जब आप फ्राई करने लगें। तो इससे क्या होगा कि आप जैसे रसगुल्ले निकालते हैं, जिस बर्तन में डालते हैं, तो आपके जो रसगुल्ले थोड़ी बहुत फट जाते हैं तो वो नहीं फटेंगे। आप आराम से, और बच कभी कभी बच्चे भी निकालते हैं तो उनसे भी चम्मच लग जाती है, तो हमारे रसगुल्ले ऐसे लगते हैं जैसे किसी ने खा लिए हों। तो इस तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आप यदि छोटे छोटे से टिप्स को ध्यान रखेंगे तो आपके रसगुल्ले कभी ख़राब नहीं होंगे और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होंगे। तो इस तरह से आप सारे रसगुल्लों को निकाल के चाशनी में डाल देंगे और चाशनी हमें थोड़ा गर्म ही रखना है, और यदि आपकी ठंडी हो गई हो तो उसको थोड़ा गर्म कर लें। मेरी अभी चाशनी गर्म ही है क्योंकि मैंने अभी बनाई थी, पहले से बना के नहीं रखी हुई थी। तो इस तरह से हल्की यदि गर्म रहेगी तो ये बहुत ही जल्दी, मेरे यहाँ तो क्या रसगुल्ले बनते जाते हैं और खपते जाते हैं। तो आप भी इस तरह से, कई लोग क्या कहते हैं अभी रसगुल्ले बनाए भैया अभी थोड़ा उनको सज जाने दो, तो हमारे यहाँ ऐसा नहीं है, बनते हैं और तुरंत खाते हैं। तो आप भी इसी तरह से बनाइए और दीपावली में एंजॉय करिए। तो ये देखिए मेरे कितने अच्छे से रसगुल्ले बन के तैयार हुए हैं, मैं दिखाऊंगी भी, अभी मैं इनको चम्मच से भी तोड़ के दिखाऊंगी। तो इस तरह से आप मेरे वीडियो में बने रहिए और अपना साथ बनाए रहिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और वीडियो को शेयर करें और कमेंट करके बताते रहिए। तो अब चलते हैं, आप ये देखिए मैं चम्मच से भी दिखाऊंगी। तो ये देखिए कितने अच्छे रसीले रसगुल्ले हमारे बन के तैयार हुए हैं ना, एकदम मार्केट की तरह जैसे किसी हलवाई ने बनाए हों। तो ये देखिए इस तरह से रसगुल्ले हमारे यहाँ तो भाई रसगुल्ले तो बहुत सबको पसंद है और जैसे रसगुल्लों का नाम लिया जाता है तो मुँह में तुरंत पानी आ जाता है। तो मेरे यहाँ तो बनते हैं और खपते जाते हैं। तो इसी तरह से आप लोग भी रसगुल्ला बनाइए और दीपावली में एंजॉय करिए और सबको खिलाइए। तो जब आप रसगुल्ले इस तरह से बना के खिलाएंगे तो आज से आप भी बाय बाय पाएंगे। तो अब चलते हैं, बाय बाय, happy Deepawali सभी को, और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.